आज हम एक अत्यंत दुखद समाचार के साथ आपके सामने हैं। भारतीय उद्योग के स्तंभ Ratan Tata, जिन्होंने अपने जीवन में कई महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की, 9 अक्टूबर 2024 को हमसे हमेशा के लिए विदा हो गए। उनके निधन की खबर ने देश और विदेश में लोगों को शोक में डाल दिया है। Ratan Tata का जन्म 28 दिसंबर 1937 को मुंबई में हुआ। वे टाटा परिवार के एक प्रमुख सदस्य थे और उनके दादा जे आर डी टाटा एक प्रसिद्ध उद्योगपति और समाज सेवी थे। Ratan Tata ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मुंबई में ली और फिर आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका के प्रतिष्ठित संस्थानों जैसे कि हार्वर्ड विश्वविद्यालय गए। 1961 में टाटा समूह में अपने करियर की शुरुआत करने के बाद Ratan Tata ने कई विभागों में कार्य किया, जिसमें टाटा स्टील का भी नाम शामिल है। धीरे धीरे उन्होंने अपनी क्षमता और दूरदर्शिता के बल पर कंपनी में महत्वपूर्ण स्थान हासिल किया। उन्नीस सौ इक्यानवे में टाटा समूह के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालने के बाद उन्होंने कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए, जिन्होंने कंपनी को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने कई प्रमुख उद्योगों में कदम रखा, जैसे कि ऑटोमोबाइल, सूचना प्रौद्योगिकी, उपभोक्ता वस्तुएं और ऊर्जा। उनके द्वारा किए गए कई महत्वपूर्ण अधिग्रहणों में जगुआर लैंड रोवर का अधिग्रहण और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का वैश्विक विस्तार शामिल हैं। जब उन्होंने जगुआर और लैंड रोवर का अधिग्रहण किया तो इसे एक साहसी कदम माना गया, लेकिन उन्होंने इस निर्णय को अपनी दूरदर्शिता और रणनीतिक सोच के माध्यम से सफल बनाया। इस अधिग्रहण ने टाटा समूह को वैश्विक स्तर पर एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी बना दिया। Ratan Tata की पहचान केवल एक व्यवसायी के रूप में नहीं है, वे एक महान फिलैंथ्रोपिस्ट थे जिन्होंने शिक्षा, स्वास्थ्य और ग्रामीण विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। उनके द्वारा स्थापित टाटा ट्रस्ट ने लाखों लोगों के जीवन को बदलने का कार्य किया। उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में कई पहल की, जैसे कि Tata institute of social science की स्थापना, जो आज एक प्रमुख शैक्षणिक संस्थान बन चुका है। उनके मानवीय दृष्टिकोण ने उन्हें भारतीय समाज में एक विशेष स्थान दिलाया। उनका मानना था कि व्यवसाय का उद्देश्य केवल मुनाफा कमाना नहीं, बल्कि समाज की भलाई के लिए भी काम करना चाहिए। उन्होंने कई सामाजिक पहलों को प्रोत्साहित किया, जैसे कि शिक्षा के क्षेत्र में सुधार और स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार। उनके द्वारा शुरू की गई टाटा कैंसर हॉस्पिटल जैसी संस्थाएं आज लोगों के जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। Ratan Tata को उनके असाधारण कार्यों के लिए कई सम्मान मिले। 2008 में उन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण से नवाजा गया, जो भारतीय नागरिकों के लिए तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इसके अलावा उन्हें पद्म विभूषण जैसे प्रतिष्ठित सम्मान भी प्राप्त हुए। उन्हें कई अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों द्वारा मान्यता मिली, जिसमें गार्जियन द्वारा दुनिया के सबसे प्रभावशाली नेताओं में से एक का स्थान भी शामिल है। इन पुरस्कारों ने उनकी कार्यक्षमता और मानवीय मूल्यों की पहचान की। Ratan Tata ने हमेशा अपने मूल्यों को बनाए रखा। उनका संयम, दयालुता और सामाजिक उत्तरदायित्व का भाव उन्हें दूसरों से अलग करता था। वे हमेशा दूसरों की मदद के लिए तत्पर रहते थे और समाज के कमजोर वर्गों के उत्थान के लिए काम करते रहे। उनकी प्रेरणा ने कई युवा उद्यमियों को आगे बढ़ने की हिम्मत दी। उनकी उदारता और मानवीय दृष्टिकोण ने उन्हें न केवल एक सफल व्यवसायी बल्कि एक आदर्श नागरिक भी बना दिया। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने न केवल आर्थिक वृद्धि की बल्कि सामाजिक उत्तरदायित्व का भी पालन किया। उनकी दूरदर्शिता और सोच ने टाटा समूह को एक ऐसे संगठन में बदल दिया जो समाज के प्रति अपने कर्तव्यों को समझता है। Ratan Tata के जीवन में कई ऐसी घटनाएं हैं जो हमें प्रेरित करती हैं। उनकी यात्रा में अनेक चुनौतियां आईं, लेकिन उन्होंने हमेशा दृढ़ता और समर्पण के साथ उनका सामना किया। उनकी जीवन शैली और कार्यों ने यह साबित किया कि सफलता केवल व्यवसाय में नहीं बल्कि समाज के प्रति हमारे कर्तव्यों में भी होती है। उनकी प्रेरणा केवल व्यावसायिक क्षेत्र तक सीमित नहीं है, उन्होंने समाज में भी गहरा प्रभाव डाला। उनका मानना था कि हर व्यक्ति को अपनी सामर्थ्य के अनुसार समाज के उत्थान में योगदान देना चाहिए। उन्होंने खुद को हमेशा एक साधारण व्यक्ति के रूप में रखा और अपनी संपत्ति का अधिकांश हिस्सा समाज सेवा में लगाने का निर्णय लिया। उनकी प्रेरणा के स्रोत उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि और दादा जे आर डी टाटा के सिद्धांत थे। Ratan Tata ने हमेशा अपने दादा के आदर्शों का पालन किया और समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझा। उनका यह दृष्टिकोण उन्हें एक उत्कृष्ट नेता और मानवतावादी बनाता है। आज हमने एक महान व्यक्तित्व, एक प्रेरणा स्रोत और एक सच्चे मानवतावादी रत्न को खो दिया। Ratan Tata, आपका योगदान कभी भुलाया नहीं जाएगा। आपकी विरासत हमारे दिलों में हमेशा जिंदा रहेगी। हम आपको सच्ची श्रद्धांजलि देते हैं। आपकी आत्मा को शांति मिले।